तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख रहे हैं stand geyser है हैवेल्स का तीन लीटर का हमारे पास, और इसमें प्रॉब्लम ये आ रही कि ये करंट मार रहा था और इसमें पानी भी बहुत स्लो गर्म हो रहा था। तो यहाँ पर हम इसको सही करके आपको बताएंगे, तो आपको पूरे स्टेप फॉलो करने हैं और देखने हैं किस तरीके से खुलेगा। इसके साइड में पेच हैं, तीन इधर हैं, तीन उधर हैं और एक ऊपर है, यानी कि सात पेच साइड में हैं, दो ये हैंग वाले पेच हैं, ये भी आपको खोलने होंगे। इनको खोलने के बाद आप इनको सबको साइड में रख लेंगे और इस कवर को ऊपर करेंगे तो आसानी से ये कवर इसका अलग हो जाएगा। और कवर के बाद यहाँ पर इसका एक यहाँ पर कनेक्टर है इंडिकेटर का, एक छोटी सी पीसीबी भी इसमें लगी हुई है। यहाँ से ये आपको अलग कर लेनी है इस तरीके से दबाकर, और इस ढक्कन को अलग रख देना है। अलग रखने के बाद पेच एक साइड रख देने सारे। और यहाँ पे जो टैंक के पास ये पत्ती लगी हुई है, ये पत्ती आपको खोलनी है। पत्ती खोलने के बाद हम जब इसको ऊपर उठाएंगे तो ये आसानी से उठ जाएगा। उससे पहले हम सीरीज से यहाँ पर एक बार चेक करते हैं इसको, तो यहाँ पे ये फुल अर्थ बोल रहा है। एक बार मैं आगे भी आपको इसकी रोड निकाल कर चेक करा दूंगा, फुल अर्थ है ये। तो यहाँ पर आप देखें ये पत्ती आपको खोलनी होगी। इसको खोलने के बाद क्या होगा कि ये आपका अलग आ जाएगा, इसका टैंक है जो, और फिर आप आसानी से इसको खोल पाएंगे। तो ये पत्ती आपको अलग कर लेनी है, पेचों को साइड में रखना है, एक जगह अलग अलग नहीं करना है। तो यहाँ पर आप देखें इस तरीके से उठाएंगे आप इसको, ऊपर की तरफ उठाएंगे और इसका वायर जो लूज करते हुए लेंगे और इनको हम साइड में रख देंगे कवर को, और फिर आपको दिखाएंगे इसको खोल कर। सिंपल सा है, अगर आपके पास ऐसा आ जाता है तो आप बहुत ही ईजी वे में इसकी रोड चेंज कर सकते हैं, इसका करंट चेक कर सकते हैं। करंट अधिकतर तभी आता है या तो कोई वायर टच होता है, या फिर कोई लीकेज होता है, या फिर इसकी रोड फट जाती है। तो यहाँ पर हमें इसका वायर वगैरह टच नहीं है, तो हमें इसका रोड का ही फॉल्ट लग रहा है। तो रोड पे से दो वायर हटाएंगे बस, और कुछ नहीं करना आपको। बाकी इसका कनेक्शन है तो रेड वाला वायर है ऑटो कट से दूसरे ऑटो कट में घूमकर फिर एक रोड पर आ रहा है, और एक जो ब्लैक वायर है मैन का न्यूट्रल वो सीधा रोड पर आ रहा है। ये कनेक्शन है इसका सिंपल सा। अगर आप इसके अलग से कनेक्शन करना चाहते हैं इंडिकेटर के, तो दो, एक इंडिकेटर सीधा आप रोड पे लगा दीजिए, एक डायरेक्ट न्यूट्रल फेस में लगा दीजिए, बस ये इंडिकेटर का कनेक्शन हो जाता है। इसके बाद हमने इसको निकाल लिया है और इसके जो पेच हैं सारे पेच खोल लेंगे दस नंबर की चाबी से, और मार्कर से मार्क कर देंगे ताकि फिट करते वक्त आपको यही डायरेक्शन मिले और फिट करने में दिक्कत ना आए। तो यहाँ पर हमने मार्कर निशान लगा लिया है और दस नंबर की चाबी हो या टी हो, उससे हम इसके सारे पेचों को खोल लेंगे और सब पेचों को खोल कर एक साइड में रख लेंगे। और इजी वे में जब ये सारे खुल जाएंगे तो आप आसानी से इसको ऊपर उठाएंगे तो ये आसानी से इस तरीके से निकल आएगा। अभी आप देखें, मैं आपको इसको बहुत ही आसानी से निकाल के दिखा दूँ। तो यहाँ पर ये निकल चुका है। इसके रोड को भी मैं आपको चेक करके बताऊँगा और आप यहाँ देख सकते हैं।
सबसे पहले हम इसकी रोड चेक करेंगे। तो उसके लिए हम इस रोड को निकालेंगे, दस नंबर टी लेंगे और इस तरीके से इसका पेज खोल लेंगे और ये रोड आसानी से निकल जाएगी। तो इसमें रोड चेंज करने के लिए पूरा खोलना पड़ता है। यहाँ पर आप देखें रोड निकल गई है और मैं आपको इसको चेक करके बताऊंगा, इसमें फुल करंट आ रहा है। तो यहाँ पर मैं इसको एक बार आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो अंदर इसको स्टूडियो में ले चलते हैं तो फिर वहाँ पर इसको सीरीज से चेक करते हैं। तो यहाँ पर हमने सीरीज बोर्ड लगा रखा है, यहाँ पर ये फुल अर्थ बोल रहा है। देखिए बॉडी में हम जब लगा रहे हैं तो फुल अर्थ बोल रहा है और ये रो, रोड भी डैमेज है इसकी। तो इसको हम साइड में रखेंगे, नई रोड इसमें लगाएंगे। तो यहाँ पर रोड की हम कीमत की बात करें तो लगभग साढ़े चार सौ रुपये के आसपास आपको आसानी से मिल जाती है। बाकी
कम ज़्यादा भी हो सकती है अपने अपने एरिया के हिसाब से। तो यहाँ पर आप देखें नई रोड हम ले आए हैं, थीटा कंपनी की हमें मिली है, ये थीटा कंपनी की। इसको हम इसमें लगाएंगे। लगाने का सिंपल सा तरीका है, जैसे हमने खोला है वैसे हम इसको फिट करेंगे। लेकिन फिर भी आप देखें कि किस तरीके से ये लगेगी। तो यहाँ पर आप देखें तो ये हमने रोड ली, इसको निकाल लिया। इसके बाद इसकी जो ऊपर की कटोरी है इसको और पेच को निकाल लेना है। रबड़ इसका अंदर लगा रहेगा, रबड़ इसके यहाँ पर लगेगा। यहाँ देखें इस तरीके से, इस तरीके से आपको ये ऐड करना है और ऊपर इसकी कटोरी रखकर इस तरीके से इसका पेच दस नंबर की टी से टाइट कर देना है। और टाइट अच्छे से करना है, लूज नहीं छोड़ना है, नहीं तो पानी टपकेगा। यहाँ पर आप देखें अच्छे से हम इसको टाइट कर देंगे। टाइट करने के बाद ये हमारा लग गया है। इसके बाद में सारे जो पेच हमने खोले थे, जो हमने मार्क का निशान लगाया था, उस मार्क डायरेक्शन में रख के इनके सारे पेचों को अच्छे से हम टाइट कर देंगे। टाइट होने के बाद एक भी पेच आपका लूज नहीं होना चाहिए। डबल चाबी से पकड़ के इसको कसें। अब इसके बाद हम इसके कनेक्शन वाली जो ये रोड है, इनकी ऑटो कट है, ये लगाएंगे। इसमें ध्यान रखना होता है, एक जो थर्मोस्टेट है इसमें हाई ऑटो कट वाला है, एक नॉर्मल वाला है, जिसमें ये वाइट पिन लग रही है, ये हाई ऑटो कट है। रीसेट करने का बटन इसके में ही काम आता है। और इसको जहाँ पर हमने निशान लगाया उसी डायरेक्शन में आपको इसको लगाना होगा। निशान हमने इसीलिए लगाया था, ये पॉइंट यहाँ पर आएगा ताकि वो जो कवर में आप लाल इंडि वो देख रहे हैं निशान देख, इसके टच में ये रहेगा। जब हम बाहर से ही उसको दबाएंगे तो यहाँ पर हाई ऑटो कट है जो प्रेस होगा, तो दोबारा से कई बार हाई ऑटो कट जब हो जाता है तो इसको दबाने से चल जाता है। तो यहाँ पर सिंपल सा कनेक्शन है। रेड वायर यहाँ से घूमकर इसमें घूमकर यहाँ रोड पे आ गया और ब्लैक वायर सीधा यहाँ पर आ रहा है। बाकी इंडिकेटर के जो वायर है यहाँ पे अलग तरीके से कनेक्शन हुआ पड़ा है, लेकिन अलग से इंडिकेटर आप लगाना चाहते हैं तो दो रोड पर लग जाएंगे, मतलब एक इंडिकेटर के दोनों वायर रोड पर लग जाएंगे और एक इंडिकेटर के सीधे न्यूट्रल फेस में लग जाएंगे। इस तरीके से इंडिकेटर इंडिकेटर के निशान मतलब कनेक्शन आप कर सकते हैं और इसका डायरेक्शन में बिठाते हुए आप इस तरीके से इसको फिट करेंगे। और इसकी जो थर्मोस्टेट की जो नोब निकल रही है हाई ऑटो कट वाले की, उसको रेड कलर के हिसाब से आप सेट करेंगे और इसका पत्ती लगाकर कनेक्शन कर देंगे और इसको टाइट कर देंगे। यहाँ पर आप देखें ये दबना चाहिए, नहीं तो ये बाहर से रीसेट नहीं होगा। और यहाँ के बाद हम इसका जो पीछे का हैंग वाला पत्ती है इसको कसेंगे।
और इसको कसने के बाद फिर हम इसका कवर कस देंगे और इसका जो इंडिकेटर वाला थिम्बल है उसको लगा देंगे, यानी कनेक्टर है उसको लगा देंगे। यहाँ पर इनको टाइट कर दें, पहले ही टाइट कर लें, बाद में टाइट करेंगे तो आप दिक्कत हो सकती है क्योंकि डायरेक्शन घूम सकता है इसका। तो पहले ही ये पत्ती आप कस लें। ये कसने के बाद आप क्या करेंगे, ऊपर का कवर लगाएंगे। यहाँ पर आप देखें ये कवर आपको लगाना है, उससे पहले आपको इसके कनेक्शन करना, मतलब कनेक्टर लगाना होगा। तो यहाँ पर आप देखें ये कनेक्टर है, इस तरीके से इसमें आसानी से लग जाएगा। आप यहाँ देखें, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे हमने एक खींचा था दबाकर, इसी तरीके से हमको दबाकर ये लगा देना है। ये देखें इस तरीके से, और इसको लगाकर इसके जितने भी पेच हमने खोले थे सारे आपको टाइट कर देने हैं और वापस से टांग देना है। इस तरीके से आप अपने गीज़र में रोड चेंज कर सकते हैं। और अगर इसमें पानी की प्रॉब्लम होती तो भी ये पूरा खोलना होता है और उसमें एसिड डालना होता है, उसके बाद इसका पानी का प्रेशर भी तेज़ हो जाता है। तो इस तरीके से आप इसको सही कर सकते हैं।